हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, जुलाई में काफ़ी दिन निकल चुके हैं और सबको इंतजार हो रहा है कि सरकार कब OROP 3 को लेकर आदेश जारी करते हैं और उसके बाद में पीसीडीए अपनी टेबल जारी कर देता है। तो उसी को लेकर एक खबर है जो आप सभी के साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है। वह जुलाई की पेंशन में OROP थी। जी हाँ, एक सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या जुलाई की जो पेंशन आएगी उसमें OROP 3 मिल सकता है, क्या है उसके पूरे तथ्य जानेंगे इस वीडियो में। राष्ट्रपति जी ने रक्षा मंत्रालय को भेजा प्रस्ताव। प्रस्ताव या हम कहें पेटिशन थी जो राष्ट्रपति जी को भेजी गई थी, वो अब उन्होंने रक्षा मंत्रालय को ट्रांसफ़र कर दिया है। तो बहुत इंपॉर्टेंट ये बात है जिसके बारे में आप सभी को जानना ज़रूर चाहिए। और देखिए, हम बात करेंगे वो पांच कारण जो आपको बताएंगे कि कब तक आएगी OROP 3, क्या आपको एरियर मिलेगा या नहीं मिलेगा, सारी बातें अपने आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। और क्या टेबल तैयार है इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए, सबसे पहले आप देख सकते हैं lieutenant colonel R K Bhardwaj ji retired, उन्होंने एक ट्वीट किया, हम कह सकते हैं एक्स पर पोस्ट किया, we have submitted petition to supreme commander of the Indian armed forces Shrimati Draupadi Murmu, honourable president of India on 26/6/2024। देखिए, हमने अपनी पेटिशन डाली थी ऑनलाइन, जिसमें उन्होंने देखिए सारी बातें रखी। हमने डिपार्टमेंट ऑफ एक्स सर्विसमैन को, राष्ट्रपति जी को, वो प्रधानमंत्री जी को और रक्षा मंत्री जी को अपनी लेटर लिखे, लेकिन उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। फाइनली इन्होंने जो आर्म्ड फोर्सेस के सुप्रीम कमांडर हैं उनको ये लिखा कि देखिए OROP 3 का जो फिक्सेशन है 1 जुलाई 2024 से ड्यू है और वो टाइमली हो जाना चाहिए। And July pension be paid as revised, और जुलाई की जो पेंशन है वो रिवाइज्ड पेंशन के रूप में जारी होनी चाहिए। Same transfer to department of defence on 3 जुलाई 2024। देखिए, अब 3 जुलाई 2024 को जो लेटेस्ट अपडेट है उसके अनुसार इस पेटिशन को रक्षा मंत्रालय की तरफ, रक्षा मंत्रालय को भेज दिया गया है राष्ट्रपति कार्यालय की तरफ से। जैसा आप यहाँ पर देख सकते हैं, राष्ट्रपति भवन हेल्पलाइन। अगर हम स्टेटस देखना चाहते हैं इसका, तो देखिए ये है स्टेटस 3 जुलाई 2024, department of defence, officers name Shri Manish Tripathi ji. और यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण है ये जो याचिका ट्रांसफ़र की गई है, ये है कि 1 जुलाई 2024 से जो OROP 3 ड्यू है वो टाइमली यहाँ पर दिया जाना चाहिए। देखिए, आगे जाके और भी बहुत सारे सवाल जवाब पूछे गए कि ये देखिए बहुत डिफिकल्ट टास्क है, सरकार को टाइम लग सकता है OROP 3 में अभी भी। तो देखिए इन्होंने भी अपनी पॉइंट रखे हैं यहाँ पर कि देखिए जो सीजीडीए है उन वो ऐसे ही नहीं है कि खाली बैठी होगी, उसने अपना काम कर लिया होगा और मैक्सिमम काम जो है, जो उनका टास्क है वो कंप्लीट हो चुका होगा। आखिर ऐसा क्यों कहा जा रहा है, इसके पीछे की पांच वजह क्या हैं वो मैं आपको यहाँ पर अब बताने वाला हूँ। देखिए, सबसे पहले जो पेटिशन राष्ट्रपति जी को भेजी गई थी उस पेटिशन को defence मिनिस्ट्री के पास भेज देना एक बहुत ही अच्छा और पॉजिटिव संकेत है। दूसरी बात, सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था कि देखिए आप जो O R O P two है उसको चार किस्तों में दे रहे हैं, लेकिन इसकी वजह से O R O P three में देरी नहीं होनी चाहिए। और वहां पर सरकार की तरफ से भी जो रिप्रेजेंटेटिव थे उन्होंने इस चीज़ को माना था कि देखिए इसका प्रभाव O R O P three पर नहीं पड़ेगा। दूसरी बात हमने बात करी सुप्रीम कोर्ट की। और तीसरी इंपॉर्टेंट बात, देखिए जितने भी 2023 में पेंशनर्स आए हैं वो सारे पेंशनर जो हैं SPARSH माइग्रेटेड पेंशनर हैं, और अगर SPARSH माइग्रेशन सबका हो चुका है तो सारा डाटा पीसीडीए SPARSH के पास ऑन टोज अवेलेबल है। वो चाहें तो एक दिन में पूरा का पूरा डाटा जो है कंपाइल कर सकते हैं और टेबल तैयार कर सकते हैं। मान लीजिए कि उनको हद से हद वन वीक का समय लगेगा, हालांकि इतना समय भी ऑनलाइन सिस्टम में अभी लगने की गुंजाइश नहीं है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट चांसेस कि देखिए सारा डाटा ऑनलाइन अवेलेबल है और सरकार को बस केवल आदेश जारी करना है, पीसीडीए उसमें ज़्यादा समय नहीं लगाएगा। बात कर लेते हैं 22 जुलाई को। देखिए जो अभी डेट सुन सामने आ रही है कि 22 जुलाई को शायद बजट आपका पेश होगा। तो जब बजट पेश होगा, बजट में सारी घोषणाएं होंगी, बजट में आपके लिए OROP के लिए बजट दिया जाएगा, पैसा दिया जाएगा, पैसे का एलोकेशन होगा, तो ये सबसे ज़्यादा पॉजिटिव हो जाता है क्योंकि 22 जुलाई में है ये और जो पेंशन आएगी वो जुलाई में आएगी। तो अब सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह हो जाती कि क्या आपको जुलाई में ही OROP 3 मिल जाएगा। देखिए इसकी संभावनाएं काफ़ी कम है, कम संभावनाएं काफ़ी कम है। इसके पीछे की वजह यह है कि देखिए 22 जुलाई में अगर बजट आता है तो उस पर चर्चा होते हुए, पैसा लोकेशन होते हुए, उसके बाद में फिर रक्षा मंत्रालय की तरफ से, फिर पीसीडी की तरफ से, तो हो सकता है कि देखिए आपको अगस्त की पेंशन में, हो सकता है कि आपको अगस्त की पेंशन में जो OROP 3 की रिवाइज्ड पेंशन है वो मिले, और हो सकता है कि 15 अगस्त तक आपको जो है इसके बारे में गुड न्यूज़ देखने को मिल सकती है। लेकिन जो कैबिनेट मीटिंग हुई थी जिसमें हमने बात किया था कि 3 जुलाई को, उसमें OROP 3 भी एक मुद्दा था। देखिए उसके बारे में अगर कुछ डायरेक्ट मैसेज दिया गया हो, क्योंकि चीज़ें बाहर निकल के सामने नहीं आई हैं, तो पॉजिटिव आप मान सकते हैं कि देखिए पीसीडीए और ईएसडब्ल्यू मिलके अपना काम कर रहे होंगे, क्योंकि उनकी तरफ से उनको दिया जाएगा कि क्या मेथोडोलॉजी यूज करनी है। जैसे OROP 1 में, OROP 2 में, देखिए मेथोडोलॉजी जो है बिल्कुल सेम है, आपको एवरेज ही आएगा इस बार भी, उसमें कोई डिफरेंस नहीं रहेगा। जो पीएमआर वाला कॉन्सेप्ट था वो सबसे इंपॉर्टेंट है, लेकिन सरकार ने इस पॉइंट को अभी तक नहीं माना है। तो देखिए इसमें भी दूर दूर तक कोई गुंजाइश नहीं है कि सरकार इसमें भी कोई बदलाव करे, ना ही रिजर्विस्ट पेंशनर पर, क्योंकि OROP 3 के बीच में जो OROP 2 का समय था उसमें बहुत ज्ञापन गए, धरने हुए, बहुत सारी चीज़ें हुई, लेकिन सरकार के कानों पर जूं तक नहीं चली और कह सकते हैं कि उन्होंने एक भी पॉइंट पर पॉजिटिव रेस्पॉन्स नहीं दिखाया है। अब जब OROP 3 आएगा तो देखते हैं उसमें क्या आउटपुट होगा, क्या उन्होंने किस टाइप से टेबल तैयार की होंगी, क्योंकि जो OROP 2 दिया था उसमें बहुत ज़्यादा विसंगति थी और किसी भी एक विसंगति पर कोई भी पॉजिटिव आउटकम अभी तक नहीं आया है, ना सरकार की तरफ से और ना ही किसी कोर्ट की तरफ से। क्योंकि एक्स पे का मुद्दा आप सभी जानते हैं।
Pre 2016, post 2016, MACP already उसमें चला आ रहा है, उसमें फिर पीएमआर जुड़ गए हैं, रिजर्वेशन पेंशनर जुड़ गए हैं, तो बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जहां पर देखिए बहुत दिक्कत है, लेकिन सरकार उस पर कोई भी नहीं चल रही है। अभी देखते हैं एक्सपे का जो सुनवाई होनी है, एएफटी में भी होनी है, सुप्रीम कोर्ट में भी होनी है, क्या उस पर आउटपुट आता है, क्या उसमें डिस्कस होता है। लेकिन अभी तक जो जानकारी है वो यही है कि देखिए जैसा OROP 2 था वही सेम OROP 3 यहाँ पर देखने को मिल सकता है। 8 से लेके 10 से 12% के बीच में जो पेंशन बढ़ोतरी है वो यहाँ पर देखी जा सकती है। आपकी इसके बारे में क्या राय है और आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।